हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पत्ता सने स्दित केगी कॉलनी रहने वाली रूपल भार्ट ने रिपोर्ट दी हमारा अबास ने इलका एक इंग्रिस्टी वे लेगिया है जहां पर एक सेखड़ो मज़ूर काम करते हैं दिनांग 1426 को दाउजी की ओतल पर महिला मज़ूर खड़े पर जहां पर एक मोटर साइक लेका है और जो मज़ूरी की बाहने उन महिला मज़ूर को लेके गया अब जहलामन साइड में कुछ उंसान कहते हैं जान ले जाकर उसमें उनको डरा दमका कर दोना मज़ूरों से उनके अभूशन वगरा चिंग लिये उसके बाद में हमने हमारे उच अदिकारियों के मूजिशन में एक ठाना इसकर पर एक टीम को लटन किया जिसमें पिर हमने CCTV केमरे और ज़री फास मुख्री ली तलब से सांग्रिया आज दिनां के 21-26 को सांग्रिया से तीन लुगों को हमने दस्तिया किया जिनको ठाने लाकर उनसे पूस्ताज करी अब हमने जूरी पभूल किया वो सुबह दावजी होटल चौराहा पर कारे के हिसाब से कमटा मस्दूरों के साथ खड़ी थी तब एक यूवग बाइक पर आया बजडी चानने का काम दिलाने का कहा बाइक सवार बदमाश ने कहा कि इस काम के एक दिन की 450 रुपे मिलेंगे बदमाश ने दो महिलाओं के काम की जरुरत बताए तब ही वहाँ कड़ी ठेकेदार ने कहा कि दो महिलाओं चली जाए लेकिन बदमाश ने जगा नहीं बताए ठेकेदार ने इस दौरान बाइक के नमबर देख लिये थे बदमाश दोनों महिलाओं को एक ही बाइक पर बैठा साथ ले गया रास्ते में महिलाओं ने उसे पूछा भी कि कहां ले जा रहे हो तो शातिर ने जवाब नहीं दिया इतने में रास्ते में एक बाइक पर दो जने और सामने से आए और उन्हें जालामन इलागे के वीरगट गार्डन के आगे एक सोने इलागे के खेत मिले गए वहां तीनों ने महिलाओं के पहने सोने के जेवर रुपए वो आधार काट छीनी है लूट के वारदात के बाद घतना सिल के आस पास लगे सीसी टीवी कैमरे खंगाले फिर तकने की आधार पर लूट का खुलासा हुआ पुलिस ने बाले सरहाल कोडी भक्ता सनी निवासी भागिरत सोनी, शेरगट स्थित सोनारो का बास निवासी नवरतन सोनी तदा खारड़ा बांडू थाना बोरा नड़ा निवासी अचल सिंग को गिरफतार किया पूचताच में सामने आया कि बतमाशों ने इससे पहले आधा दर्चन लूट की वारदाच शेहर में की है, पुलिस अब आरोपियों से गहनता से पूचताच कर रही है